मैं मिसिस निहा आशिश दिवारी, वो आशिश दिवारी जिसके जान हॉस्पिटल की लापरवाही की वज़े से चली गए अज दस दिन हो गए इस बात को, अब जाके इम्मत आईए कि मैं आप लोगों को बता पाऊं कि उनके साथ क्या हुआ था कुछ नहीं था, उन्हें, नॉर्मल फ्लू था, जिसकी मैडिसिन वो पीसीजन डॉक्टर से ले रहा थे ट्रीटमेंट चल रहा था उनका, संडे का दिन था, डॉक्टर अभेलिवल नहीं थे, इसलिए उन्होंने अपने भाई सिखा कि मुझे सांस लेने में तक्दीब हो रही, मुझे होस्पिटल ले चलो, मैट्रो होस्पिटल लेकर गए, उन्होंना एक्सरे किया बताया कि इन्हें निमोनिया है, जो की ज़ादा बढ़ गया है, आप इन्हें मेडिकल ले जाओ, उन्होंने कहाँ एड्मिट कर लो, एड्मिट नहीं किया, ऑक्सीजन नहीं दिया, कोई ट्रीटमेंट ही नहीं किया उसके बाद ambulance में इन्हें medical लेकर गए medical में इन्हें admit किया treatment करना start किये अंदर जाने नहीं दे रहे थे provide किया oxygen उसके बाद इन्हें अच्छा लगने लगा इन्हें अपने भाई से बोला भी कि अब मुझे अच्छा लग रहा है मुझे खाना दे दो खाना खाए भी उसके बाद मुझे फोन किया 11 बच के 32 मिट पर उनने मुझे से बात की जो कि विल्कुल नॉर्मल बात की उसके बाद अपने भाई से बोला कि घर से मेरे लिए लोवर लेया उनके भाई हॉस्पिटल से नीचे उतरे हैं थोड़ी दूर गए हैं उसके बाद हॉस्पिटल से कॉल आ गया 11 बच के 38 मिनिट पर कि आपके भाई 10 मिट जिन्दा रहें आप लोग बता सकते हैं इतनी बीश में क्या हुआ होगा हमें बाद में वहां से लोगों से पता चला कि उन्हें ऑक्सीजन नहीं दी गई वो अपने लिए लड़े भी कि ऑक्सीजन की जरूर दे लेकिन किसी ने उन्हें ऑक्सीजन नहीं दी जब वो हार गए तब डॉक्टर उन्हें फोन किया कि अब कुछ नहीं हो सकता क्यों ट्राइवेट होस्पिटिल ले नहीं रहे हैं गॉर्णमेंट होस्पिटिल में वेंटिलेटर की सुविधा भी नहीं है ऑक्सीजन भी नहीं है मैं नहीं कहा रहे कि सारे होस्पिटिल एक जैसे हैं सारे डॉक्टर एक जैसे हैं लेकिन जिन ने इनका ट्रीटमेंट किया, जो डॉक्टर थे उस समय, मुझे उस डॉक्टर पर केस करना है, मैं चाहती हूँ कि आप लोग मेरा साथ दें, कुछ नहीं था, कोविड नहीं था इने, क्योंकि उसकी रिपोर्ट अभी तक आई ही नहीं है, हमने दस दिन वेट किय ना अमारा घर सील हुआ, ना हम लोगों का टेस्ट हुआ, कुछ भी नहीं हुआ, मतलब इन लोगों ने टेस्ट किया ही नहीं, और अगर किया है ति रिपोर्ट कहा है, हमें रिपोर्ट चाहिए, रिपोर्ट नहीं दे रहे हैं, जब इनकी बॉड़ी उठाई, तो वहाँ पे गलफ्स नहीं पहने थे लोगों ने, मास्क नहीं लगाया था, तो फिर कैसे लोगों ने कह दिया कि इन्हें कोविट था, जिन लोगों ने बातें फैलाई हैं, मैं उन लोगों पर भी केस करूँगी, कि कैसे बिना सबूत के इन्हें कह दिया कि इन्हें कोविट था, इ क्या करूं मैं। आप लोग वेट कर रहे हैं कि जब आप लोगों के साथ ऐसा होगा तब आप लड़ेंगे। हमें भी नहीं मालूं था कि जब अब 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 लेकिन जब हमारे साथ ऐसा हुआ तब हमें पता चला। दस मीट में हसता बोलता इंसान चला गया। और किसी को कोई फरक नहीं पड़ा। एक परिवार उजड गया है लेकिन किसी को कोई फरक नहीं पड़ा। हम लड़ रहे हैं, हमें सपोर्ट की जरूरत है, हमें जस्टिस चाहिए, आज शिष्टिवारी सब के लिए लड़ते थे, लेकिन आज उनके लिए अगर कोई खड़ा नहीं हुआ, तो मैं अपने आपको माफ नहीं कर पाऊंगी, मुझे जस्टिस चाहिए, मुझे वो डॉक् कॉलेज में अभी ऐसा नहीं है, वहाँ पे अभी उसके बाद भी लोगों की जान गई है, तो क्यों कोई एक्षन नहीं ले रहा है, मुझे जस्टिस चाहिए, मुझे आप लोगों का सपोर्ट चाहिए, प्लीज हेल्प कीजिए, सपोर्ट कीजिए, इस बात को मुझे धरना नहीं चाहिए, मैं नहीं चाहती कि आप भीड जमा करो, नारे बाजी करो, आशिश्टिवारी करो, नहीं ये सब मुझे नहीं चाहिए, मुझे भीड नहीं चाहिए, मुझे भरोसा चाहिए कि मुझे जस्टिस मिलेगा, प्लीज, प्लीज हेल्प